नमस्कार दोस्तों, Crescent education classes में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग हेल्दी होंगे और अच्छी प्रिपरेशन कर रहे होंगे आगामी एग्जाम्स की। हमारे द्वारा भी दोस्तों विशेष सीरीज चलाई गई है शिक्षण अभिरुचि के नाम से। यह सीरीज दोस्तों आपको आगामी उत्तराखंड प्रवक्ता स्क्रीनिंग, उत्तराखंड एलटी, इसके अलावा सीटीटी, यूटीटी सभी एग्जाम्स में दोस्तों आपको मदद करेगी। इसका पहला पार्ट दोस्तों हमने रिलीज कर दिया है, जिसमें दोस्तों हमने आपको शिक्षक के बारे में बताया था। आज की वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे शिक्षण अभिवृत्ति क्या होती है। आपने ज़्यादातर टॉपिक्स देखे होंगे, शिक्षकों में बालकों के प्रति अभिवृत्ति, शिक्षा के प्रति अभिवृत्ति। तो दोस्तों आज के टॉपिक्स में ये सभी टॉपिक्स दोस्तों आपके कवर हो जाएंगे। ये वीडियो दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है आगामी सभी एग्जाम के दृष्टिकोण से, इसलिए इसको अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है शिक्षण अभिवृत्ति। अभिरुचि के बारे में हम आगे जानेंगे। तो शिक्षण अभिवृत्ति यानी कि दोस्तों टीचिंग एटीट्यूड। अभिवृत्ति को इंग्लिश में दोस्तों एटीट्यूड बोला जाता है। भाई एटीट्यूड एक तरह से क्या है, एक हमारी सोच है दोस्तों, जो कि समय आने पर हमारे व्यवहार में दिखाई देती है। इसी से दोस्तों हमारा व्यवहार सामने आता है। तो यहाँ पर दोस्तों कुछ डेफिनेशंस दी गई है जिसकी मदद से आपको एटीट्यूड को समझने में ज़्यादा आसानी होगी। देखिए सबसे पहले देखिए, अभिवृत्ति से हमारा अभिप्राय व्यक्ति के उस दृष्टिकोण से है जो किसी वस्तु, व्यक्ति, संस्था या स्थिति के प्रति विशेष प्रकार के व्यवहार को इंगित करता है। तो एटीट्यूड दोस्तों एक तरह का हमारा वो दृष्टिकोण है जो हम किसी व्यक्ति, वस्तु, संस्था या स्थिति के प्रति हमारे विशेष प्रकार का व्यवहार है। दोस्तों ये सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है, उदासीन भी हो सकता है। तो जैसे हम कहते हैं भैया हमारा पॉजिटिव एटीट्यूड है या फिर नेगेटिव एटीट्यूड है, ठीक है। कभी कभार क्या होता है, उदासीन भी होता है, ठीक। तो एक तरह से आप एटीट्यूड को इस तरह से आप समझ सकते हैं भाई एटीट्यूड क्या है, ठीक है। इसी तरह से अभिवृत्ति क्या है, ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोयोगात्मक पक्षों की देर तक ठहरने वाली व्यवस्था है जो कि आसानी से नहीं बदलती है और जिसके द्वारा वस्तु, घटना या व्यक्ति के प्रति प्रतिक्रिया व्यक्त की जाती है। अब देखिए जो अभिवृत्ति है, एटीट्यूड है दोस्तों, ये हमारे तीनों मनोवैज्ञानिक पक्षों से संबंधित है, यानी कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोयोगात्मक। इनके दोस्तों ये देर तक ठहरने वाली व्यवस्था, यानी कि एटीट्यूड दोस्तों हमारा काफी लंबे समय तक बना रहता है, ठीक है। क्योंकि दृष्टिकोण या सोच जो या मत हम कह सकते हैं वो दोस्तों चेंज भी हो जाता है। कभी कभार एक विचार जो हमारे मन में आते हैं वो जल्दी से चेंज हो जाते हैं, लेकिन कई कबार क्या होता है कि जो एटीट्यूड है वो दोस्तों हमारा लंबे समय तक रहने वाली व्यवस्था है। तो ये दोस्तों हमारे ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोयोगात्मक तीनों पक्षों से दोस्तों आपका जुड़ा हुआ है। यानी किसी वस्तु या फिर किसी घटना या फिर किसी व्यक्ति के प्रति जो हम एटीट्यूड बनाते हैं वो लंबे समय तक दोस्तों टिका रहता है और वो हमारे तीनों पक्षों से संबंधित है। ओके, इसी के अलावा देखिए और भी डेफिनेशंस हैं। अभिवृत्ति दोस्तों एक आपका सामाजिक प्रत्यय है तथा मानसिक पहलू है जिसका संबंध सामाजिक परिस्थितियों में व्यक्ति व्यवहार के मानसिक पक्ष से होता है। इसके माध्यम से व्यक्ति विशेष के व्यवहार का अध्ययन संभव है। यानी कि दोस्तों एक एटीट्यूड के माध्यम से हम किसी व्यक्ति के विशेष व्यवहार का अध्ययन समझ सकते हैं, यानी कि उसका जो एटीट्यूड है उससे हम समझ सकते हैं कि भैया इसका सकारात्मक व्यक्ति है या फिर ये नकारात्मक व्यक्ति है, ठीक है। इसके लिए भी दोस्तों आपके क्या होते हैं, पर्सनैलिटी परीक्षण होते हैं, ठीक है, यानी कि हम उसके व्यक्तित्व का पता लगा सकते हैं। तो यानी कि अभिवृत्ति दोस्तों क्या है, आपका एक सामाजिक प्रत्यय है और एक मानसिक पहलू है जो एक सामाजिक परिस्थितियों में व्यक्ति के व्यवहार के मानसिक पक्ष से संबंधित होता है। इसके अलावा देखिए कुछ और भी डेफिनेशंस हैं जिनको आपने समझना है। देखिए दोस्तों ये कुछ परीक्षा, कुछ परिभाषाएं हैं दोस्तों जो कि परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब आपको पता है कि दोस्तों कि परीक्षाओं में बहुत ज़्यादा दोस्तों जो स्टेटमेंट है वो भी दोस्तों पूछे जाते हैं। अब ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है जो कि दोस्तों पूर्व परीक्षाओं में आ चुके हैं, तो आपको इन स्टेटमेंट को एज इट इज याद करना है। जैसे कि ये पहला स्टेटमेंट देखिए, रेमर्स, रूमेज और गेज के अनुसार अभिवृत्ति की क्या परिभाषा दी गई है, वो दी गई है भाई अभिवृत्ति अनुभवों के द्वारा व्यवस्थित वह संगेत संवेगात्मक प्रवृत्ति है जो किसी मनोवैज्ञानिक पदार्थ या वस्तु के प्रति सकारात्मक या नकारात्मक रूप से प्रतिक्रिया करती है। देखिए सबकी डेफिनेशन अलग-अलग भले ही होती है लेकिन मीनिंग सबकी एक ही होती है। यानी कि दोस्तों जो आपका एटीट्यूड है वो एक्सपीरियंस के द्वारा एक ऑर्गेनाइज और आपकी कॉग्निटिव प्रवृत्ति है जिससे मनोवैज्ञानिक पदार्थ या वस्तु के प्रति हम पॉजिटिव या फिर नकारात्मक रूप से प्रतिक्रिया करते हैं, ठीक है। इसके अलावा जैसे थर्स्टन है, कुछ मनोवैज्ञानिक पदार्थों से संबंधित सकारात्मक या फिर नकारात्मक प्रभावों की मात्रा को ही दोस्तों क्या बोला गया है, एटीट्यूड बोला गया है। फ्रीमैन क्या कहते हैं, अभिवृत्ति किन्हीं निश्चित परिस्थितियों, व्यक्तियों एवं वस्तुओं के प्रति संगत रूप से प्रत्युत्तर देने वाली वह स्वाभाविक तत्परता है जिसे सीखा जाता है तथा यह किसी व्यक्ति विशेष के प्रत्युत्तर देने की लाक्षणिक रीति बन जाती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो डेफिनेशंस हैं वो कुछ इंपॉर्टेंट है, इनको दोस्तों आप थोड़ा सा याद करिएगा। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभिवृत्ति एवं विचार यानी कि दृष्टिकोण में यही दोस्तों अंतर है कि विचार या मत आसानी से बदल सकते हैं, जबकि अभिवृत्ति में परिवर्तन लाना कभी-कभी वर्षों तक दोस्तों संभव नहीं हो पाता। एक्चुअली अभी जैसे मैंने आपको बताया कि जो अभिवृत्ति होती है दोस्तों वो हमारे मनोवैज्ञानिक पक्षों से संबंधित होती है, तीनों यानी कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोयोगात्मक, ठीक है ना। जबकि विचार की हम बात करें या मत की दोस्तों हम बात करें तो ये दोस्तों हमारे भावात्मक दृष्टिकोण से या उस मनोवैज्ञानिक पक्ष से दोस्तों क्या होता है, संबंधित होता है। तो यहाँ पर दोस्तों वही चीज लिखी है, अभिवृत्ति को सर्वाधिक उपयुक्त से लेकर सर्वाधिक अनुपयुक्त यानी कि मोस्ट फेवरेबल से लेके मोस्ट अनफेवरेबल। जैसे हम कहते हैं ना कि भैया थोड़ा सा हमने कहा कि भैया पॉजिटिव एटीट्यूड है, नेगेटिव एटीट्यूड है, तो कितना पॉजिटिव है, ठीक है, या फिर कितना नेगेटिव है, ठीक। तो सर्वाधिक उपयुक्त से लेके सर्वाधिक अनुपयुक्त तक ग्रेडेड किया जा सकता है, ठीक है। एकदम से भी कोई नेगेटिव नहीं हो सकता, एकदम से भी कोई पॉजिटिव नहीं है, जबकि मत हमेशा क्या होता है, सदैव हाँ या नहीं में होता है, ठीक है। तो जो भी एटीट्यूड होता है, तो अगर इसका पॉजिटिव एटीट्यूड है तो कितना पॉजिटिव एटीट्यूड है या फिर कितना नेगेटिव एटीट्यूड है, ऐसे ग्रेड में दोस्तों इसको स्तरीकृत किया गया, ठीक है ना। अभिवृत्ति का निर्धारण ज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक तीनों पक्षों से मिलकर होता है, जबकि मत अधिकांशतः भावात्मक पक्ष द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। अब दोस्तों बात आती है अभिवृत्तियों के प्रकार की। तो अभिवृत्तियां दोस्तों आपकी दो प्रकार की होती है, भावात्मक जिसको कि हम सकारात्मक अभिवृत्ति भी बोलते हैं, इसके अलावा निषेधात्मक या फिर नकारात्मक अभिवृत्ति भी इसको बोला जाता है, पॉजिटिव एटीट्यूड और नेगेटिव एटीट्यूड। तो भैया एटीट्यूड क्या है, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि किसी वस्तु, संस्था, व्यक्ति, धर्म या विचार के प्रति जो हमारा विशेष प्रकार का व्यवहार होता है उसी को दोस्तों हम क्या बोलते हैं, एटीट्यूड बोलते हैं, ठीक है ना। अगर दोस्तों ये विशेष व्यवहार ऐसा है कि हम उसको पसंद करते हैं या फिर हम उसके रूप में ढलना चाहते हैं या फिर हम उसमें समायोजित होने का प्रयास करते हैं, तो फिर दोस्तों वो आपका क्या है, सकारात्मक अभिवृत्ति है। तो किसी वस्तु, संस्था, व्यक्ति, धर्म, विचार या प्रक्रिया के प्रति हम दोस्तों विश्वास करते हैं, उसे पसंद करते हैं, उसकी ओर को अट्रैक्ट होते हैं, ठीक है, उसे स्वीकार करना चाहते हैं और उसके अनुकूल अपने आप को समायोजित करना चाहते हैं, तो फिर दोस्तों हमारी अभिवृत्ति उसके लिए क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है ना। ऑन दी अदर हैंड कि भैया हम नकारात्मक क्या होगा, बिल्कुल इसका उल्टा होगा कि भैया हम किसी व्यक्ति, वस्तु, संस्था से हम दोस्तों क्या है, घृणा करते हैं, हम उसको पसंद नहीं करते, हम उसमें विश्वास नहीं रखना चाहते, ठीक है, उसको हम, उससे हम दूर रहने का प्रयास करते हैं, तो फिर दोस्तों हमारा जो एटीट्यूड है उसके प्रति वो क्या है, नकारात्मक एटीट्यूड कहलाएगा, ठीक है ना। अब कभी कभार जो अभिवृत्ति है दोस्तों इसको दो प्रकार से और भी वर्ग, वर्गीकृत किया जा सकता है। तो उपरोक्त के अतिरिक्त भी दोस्तों हम एटीट्यूड को दो पार्ट में वर्गीकृत कर सकते हैं। देखिए एक होती है विशिष्ट अभिवृत्ति, एक होती है सामान्य अभिवृत्ति, ठीक है ना। अब दोनों ही दोस्तों ये पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव हो सकती है। विशिष्ट अभिवृत्ति का मतलब है स्पेसिफिक दोस्तों हमारा एटीट्यूड है। जैसे कि भैया एक व्यक्ति है वो अपनी माता से प्यार करता है, तो उसके प्रति उसकी क्या है, विशिष्ट अभिवृत्ति है, मतलब एक अलग तरह का पॉजिटिव एटीट्यूड है। लेकिन अगर वो व्यक्ति दूसरे की माताओं के प्रति स्नेह रखता है, आदर रखता है, तो वो आपका क्या है दोस्तों, सामान्य अभिवृत्ति है, ठीक है ना। ये दोनों क्या है, पॉजिटिव है, ठीक है। मतलब अपनी माता से प्यार करना, उनके प्रति आदर करना, तो वो क्या है, स्पेसिफिक एटीट्यूड है। लेकिन दूसरे की माता का भी सम्मान करना, उनका भी आदर करना, तो वो क्या आपका जनरल एटीट्यूड है। अब विशिष्ट अभिवृत्ति में हम क्या करते हैं, किसी व्यक्ति विशेष से दोस्तों हम घृणा करते हैं, किसी स्पेसिफिक व्यक्ति से हम पसंद नहीं करते हैं, तो वो दोस्तों हमारा क्या है, स्पेसिफिक एटीट्यूड है नेगेटिव सेंस में, ओके। लेकिन अगर हम किसी ग्रुप को ही पसंद नहीं करते हैं तो वो आपका क्या है, जनरल एटीट्यूड है, किस सेंस में? आपका नेगेटिव सेंस में, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो किसी व्यक्ति विशेष के प्रति घृणा है तो एक आपकी क्या है, विशिष्ट अभिवृत्ति है। अगर हम किसी संपूर्ण वर्ग के प्रति हम घृणा का भाव रखते हैं तो वो क्या कहलाती है, आपके जनरल एटीट्यूड दोस्तों कहलाता है। अब दोस्तों हम बात करेंगे शिक्षण अभिवृत्ति की। देखिए दोस्तों, अगर आपको शिक्षण कार्य करना है, शिक्षक बनना है, तो ना सिर्फ आपके अंदर योग्यता होनी चाहिए, कुशलता होनी चाहिए, क्षमता होनी चाहिए, दक्षता होनी चाहिए, इसके अलावा दोस्तों आप में शिक्षण अभिवृत्ति भी होनी चाहिए, यानी कि शिक्षण के प्रति आपका एक जो विशेष एटीट्यूड है दोस्तों वो भी होना चाहिए, ठीक है। उसके बारे में दोस्तों हम जानेंगे। तो शिक्षण अभिवृत्ति शिक्षक का वह व्यवहार है जो उसके तीनों मनोवैज्ञानिक पक्षों यानी कि ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोयोगात्मक से प्रभावित होकर सामने आता है, ठीक है ना। यानी कि शिक्षण अभिवृत्ति शिक्षक का वो बिहेवियर है जो कि इसके तीनों मनोवैज्ञानिक पक्षों से प्रभावित होकर दोस्तों सामने आता है। और शिक्षण अभिवृत्ति शिक्षण की पूरी प्रक्रिया के पक्ष तथा विपक्ष दोनों को प्रभावित करती है, ठीक है, दोनों को प्रवृत्त करती है या दोनों ओर से दोस्तों वो हो सकती है। पक्ष विपक्ष की बात करें तो पक्ष में कौन है, शिक्षक है, दूसरे सामने पर कौन है दोस्तों, आपका छात्र है, ठीक है। तो दोनों को क्या करती है दोस्तों, वो प्रभावित करती है, दोनों ओर से हो सकती है, ठीक है ना। अब देखिए जो शिक्षण अभिवृत्ति की हम बात करते हैं या फिर किसी की अभिवृत्ति की हम बात करते हैं तो इसका पता लगाना इतना आसान नहीं होता है। कोई व्यक्ति चाहे तो दोस्तों इसको बड़ी आसानी से छुपा सकता है, ठीक है ना। तो अगर हम केवल पूछताछ की विधि से इसको अगर हम मानना चाहें या निकालना चाहें तो इतना आसान नहीं होता है, ठीक है। तो, तो प्रक्षेपक विधियां होती हैं, ठीक है, इनकी मदद से प्रक्षेपण विधियां होती हैं, इनकी मदद से दोस्तों किसी की सही एटीट्यूड का दोस्तों पता लगाया जा सकता है। देखिए अब जो प्रक्षेप प्रक्षेपण विधियां जो दोस्तों होती हैं ये व्यक्तित्व मापन की दोस्तों विधियां होती है, ठीक है ना। इसमें एक्चुअली होता है क्या है कि जैसे किसी व्यक्ति के अचेतन मन में जितनी भी दबी हुई इच्छाएं हैं, भावनाएं हैं, संवेग हैं, ठीक है ना, उनका दोस्तों पता लगाया जाता है। जैसे इसमें आपने कई सारे टेस्ट पढ़े होंगे, जैसे कि इसमें सबसे जो इंपॉर्टेंट टेस्ट है वो है आपका रोशा का स्याही धब्बा परीक्षण, ठीक है, रोशा स्याही धब्बा परीक्षण, ठीक है। इसकी मदद से दोस्तों क्या होता है कि आपका व्यक्तित्व का मापन होता है, स्याही धब्बा परीक्षण। इसके अलावा भी दोस्तों और भी परीक्षण है, जैसे कि दोस्तों आपका टी होता है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट, यानी कि प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, ठीक है, ये वयस्कों के लिए होता है। ऐसी दोस्तों इसके अलावा होता है सी ए टी, यानी कि बालकों का अंतर्बोध परीक्षण, यानी कि चाइल्ड अपरसेप्शन टेस्ट। इसके अलावा रोजेनविक का पी एफ परीक्षण भी होता है, ठीक है। ये सारी की सारी क्या है दोस्तों, व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपक विधियां हैं या प्रक्षेपण विधियां दोस्तों इनको बोल सकते हैं। तो इनकी मदद से दोस्तों हम क्या करते हैं, किसी व्यक्ति का एटीट्यूड का पता हम लगा सकते हैं, उसका शिक्षण एटीट्यूड कैसा है उसके बारे में दोस्तों हम पता लगा सकते हैं। और भी कई सारी अन्य विधियां होती हैं, तो इनकी मदद से दोस्तों अभिवृत्ति का सही सही पता लगाया जा सकता है।
अब हम दोस्तों बात करेंगे शिक्षण प्रक्रिया के दौरान अध्यापक किन किन लोगों तथा परिस्थितियों के संपर्क में आता है और उनके प्रति किसी अध्यापक का क्या दोस्तों एटीट्यूड रहना चाहिए या फिर किसी परिस्थितियों के प्रति क्या एटीट्यूड दोस्तों रहना चाहिए। जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि दोस्तों जो शिक्षण अभिवृत्ति है वो किसी भी शिक्षक का के ज्ञानात्मक, मनोयोगात्मक, भावात्मक तीनों पक्षों से प्रभावित होकर दोस्तों सामने आती है, ठीक है ना। अब ये जो पूरी शिक्षण प्रक्रिया है उसको दोस्तों प्रभावित करती है। अगर ये सकारात्मक है तब तो पूरी शिक्षण प्रक्रिया अच्छी चलेगी, अगर दोस्तों नकारात्मक है तो फिर शिक्षण प्रक्रिया पूरी तरह से बेकार हो जाएगी, ठीक है ना। तो देखिए जब कोई भी शिक्षक है वो अलग-अलग लोगों के संपर्क में आता है, देखिए किन-किन लोगों के संपर्क में आता है तो उसका जो एटीट्यूड है वो क्या होना चाहिए, इसी को दोस्तों बोलते हैं शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति, शिक्षा के प्रति अभिवृत्ति, ठीक है, साथ ही अध्यापकों के प्रति अभिवृत्ति, इन सब चीजों को दोस्तों बुलाता है। तो यही चीजें दोस्तों आज हम डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले हम करेंगे स्कूल एवं कक्षा के छात्र। स्कूल एवं कक्षा के छात्र के दोस्तों जब संपर्क में एक शिक्षक आता है तो सबसे पहले शिक्षकों को दोस्तों ये जानना आवश्यक है कि जो कक्षा में जो बैठे हुए छात्र हैं वो सारे के सारे डिफरेंट डिफरेंट श्रेणी के होते हैं। मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, सब में क्या होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट क्वालिटीज़ होती हैं। कोई रुचि के मामले में डिफरेंट होते हैं, कई योग्यताओं के मामले में डिफरेंट होते हैं, शक्तियों के मामले में डिफरेंट होते हैं, संवेगों के मामले में डिफरेंट होते हैं। तो ये दोस्तों शिक्षक को पता होना चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग दोस्तों उसकी एजुकेशन या शिक्षण कार्य दोस्तों आगे होना चाहिए। तो देखिए ये दोस्तों यहाँ पर शिक्षण अभिवृद्धि के तत्व हैं जिनके बारे में मैं दोस्तों आपको सबसे डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों क्या आता है, छात्र आता है, ठीक है, जिसके बारे जिसमें जो शिक्षक है दोस्तों उसके संपर्क में आता है। तो पहले जानेंगे कि भाई छात्र क्या है। देखिए सबसे पहले देखिए कोरी स्लेट। कोरी स्लेट एक छोटा बालक दोस्तों क्या होता है ना, कोरी स्लेट की तरह होता है, उस पर कुछ नहीं लिखा होता है। जैसे जैसे दोस्तों वो अपने शिक्षक के संपर्क में आता है, अपने परिवार के संपर्क में आता है, समाज के संपर्क में आता है, तो वहीं से दोस्तों वो सारी चीजों को सीखता है, ठीक है, और इनके प्रभाव से ही दोस्तों उसके व्यक्तित्व का विकास होता है। तो पहले आपने जानना है कि छात्र दोस्तों आपका क्या होता है, कोरी स्लेट के समान होता है, जैसा आप उसको बताओगे वैसा वो सीखेगा। इसके अलावा दोस्तों वो अबोध और निष्पाप होता है, उसको सही गलत का पता नहीं होता है, ठीक है, सत्य असत्य का पता नहीं होता उसको। इसके अलावा हित अहित किसी भी चीज का उसको बोध नहीं होता। तो जैसे जैसे दोस्तों उसको एक्सपीरियंस मिलेंगे तो वैसे वैसे वो सीखता चला जाएगा, ठीक है। इसके अलावा बात आती है सुग्राही की। सुग्राही का मतलब होता है ना जो आसानी से कई चीजों को ग्रहण कर लेता है या कैप्चर कर लेता है, ठीक है। अब जैसे छोटा बालक है, आप उसको जैसी चीज सिखाओगे वो तेजी से उस चीज को क्या करेगा, सीख लेगा या उसको ग्रहण कर लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, बालक क्या होता है, सुग्राही होता है। इसके अलावा स्वतंत्र प्रभाव होता है। बालकों की जनरली आदत ये होती है कि वो स्वतंत्र रहना चाहते हैं, वो नहीं चाहते कि उन पे को, कोई दबाव डाले, ठीक है। तो स्वतंत्र स्वभाव उसका होता है। इसके अलावा पृथक प्रकृति, जैसे मैंने आपको पहले बोला कि हर बालक क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट नेचर का होता है, ठीक है। कोई बहुत ज्यादा जिद्दी होता है, तो कोई शर्मीला होता है, कई बालक निडर होते हैं तो कई बहुत ज़्यादा झगड़ालू होते हैं, ठीक है, कोई दब्बू होते हैं, कोई उदार होते हैं, कई क्लास में बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, बहुत ज़्यादा ओबिडेंट होते हैं, ठीक है, और कई लोग, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो बात ही नहीं मानते हैं, ठीक। तो उनकी डिफरेंट डिफरेंट क्या होती है, नेचर होती है, और उसको समझ कर ही किसी शिक्षक को उनके संग व्यवहार करना चाहिए, ठीक है ना। अब वरना फिर सारा परिश्रम आपका बेकार जाएगा। इसके अलावा विभिन्न मानसिक योग्यताएं, हर बच्चे की क्या होती है, मानसिक योग्यताएं अलग-अलग होती हैं। कुछ लोग बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं जो एकदम चीज़ों को सीख जाते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, कुछ लोग बहुत ज़्यादा लाइवलीहुड होते हैं, कई लोग कुछ ऐसे होते हैं कि जो बिल्कुल आलसी होते हैं बैठे हुए, जिनको कोई मतलब नहीं होता क्लास में क्या चल रहा है, ठीक है। तो आपको इनके बारे में ही जानना होता है, तो उनकी जो डिफरेंट मानसिक योग्यताएं हैं उनको भी आपने जानना होता है, ठीक है। इसके अलावा विभिन्न रुचियां, जैसे मैंने आपको बताया कि हर बच्चा है उसकी रुचियां एक समान नहीं होती, तो शिक्षकों को उनके इंटरेस्ट के बारे में जानना चाहिए। इसके अलावा विभिन्न बौद्धिक स्तर, हर बच्चे का जो बौद्धिक स्तर है वो सेम नहीं होता है। कई बच्चे बहुत मेधावी होते हैं, प्रतिभाशाली होते हैं, कुछ सामान्य बुद्धि के होते हैं, ज़्यादातर सामान्य होते हैं, कुछ बिछड़ी बुद्धि के होते हैं, कुछ मंद बुद्धि होते हैं, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं किसी भी शिक्षक के लिए जानना अति आवश्यक है। इसी को दोस्तों हम बोलते हैं शिक्षकों में छात्रों के प्रति अभिवृत्ति, ठीक है ना। तो अगर आप इसको नहीं जानेंगे तो शिक्षण कार्य आपका अधूरा रह जाएगा। अब हम दूसरे एलिमेंट्स की दोस्तों बात करेंगे, वो है पाठ्यक्रम, पाठ्य वस्तु एवं पाठ्य पुस्तकें, यानी कि दोस्तों सब्जेक्ट, ठीक है ना। तो शिक्षण प्रक्रिया में दोस्तों अध्यापक क्या करता है, इस आ, किन परिस्थितियों में संपर्क में आता है, देखिए किसमें आता है, पाठ्यक्रम, पाठ्य वस्तु या फिर पाठ्य पुस्तकें, जिसको कि दोस्तों हम क्या बोलते हैं, विषय बोलते हैं, ठीक है। तो विषय में दोस्तों आपका क्या होता है, यहाँ पर भी दोस्तों ये भी चीज इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों आप विषय के कारण ही किसी छात्र के निकट आते हैं। भाई एक्चुअली आप स्कूल किस लिए जा रहे हैं, आप विषय की नॉलेज देने जा रहे हैं ना। तो विषय का दोस्तों संप्रेषण करना है तो क्या-क्या चीजों का दोस्तों आपने ध्यान रखना है। देखिए सबसे पहले विषय छात्रों के मानसिक स्तर के अनुरूप होना चाहिए, ठीक है। भाई शिक्षक को आपने इस बात का ध्यान जरूर रखना है कि जो कुछ भी पढ़ाए वो बच्चों के मानसिक स्तर के अनुरूप ही हो, ठीक है। इसके अलावा विषय छात्रों की रुचि और अभिवृत्तियों के अनुरूप बनाया जाए। तो विषय को आप किसी भी छात्र के समक्ष इस ढंग से रखें कि वो छात्र उसमें रुचि ले और उसकी अभिवृत्ति के अनुरूप हो, ठीक है। इसके अलावा विषय के खंडों में बांटकर सुबोध बनाया जाना चाहिए। अब आप क्या करिए, विषय को अगर आप एक साथ पढ़ाएंगे तो दिक्कत आती है, तो आप उसको छोटे-छोटे खंडों में डिवाइड करिए, देन दोस्तों आप उसको पढ़ाएंगे तो इससे दोस्तों क्या होता है, आसानी से बच्चे विषय को समझ पाते हैं। इसके अलावा विषय से संबंधित उदाहरणों और सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। देखिए बिल्कुल जब भी आप कोई भी विषय है तो विषय से संबंधित उदाहरण है उनका दोस्तों आप जरूर प्रयोग करें, जितनी भी सामग्री है उसका यूज़ करें, ठीक है ना। जैसे आप भाई अगर आप साइंस पढ़ाते हैं तो आप उसमें बताइए कि कैसे कैसे उदाहरण हैं, जो जनरली साइंस में देना तो बड़ा आसान रहता है अगर आप किसी को फिजिक्स पढ़ा रहे हैं या केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो वहाँ पर आप दोस्तों उदाहरण उनको दे सकते हैं और उससे संबंधित दोस्तों मॉडल है, चार्ट है, उनका भी दोस्तों प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जैसे विषय से जुड़ी अगर आप कोई क्रियाएं हैं उनका भी दोस्तों आपको अभ्यास कराना चाहिए। विषय से जुड़ी कई सारी एक्टिविटीज़ जैसे हो सकती हैं। अब जैसे कुछ सब्जेक्ट तो ऐसे होते हैं कि जिनमें ऑलरेडी एक्टिविटीज़ जुड़ी रहती है, जैसे कि आर्ट का सब्जेक्ट है या संगीत का सब्जेक्ट है, जो आप पढ़ाएंगे दोस्तों एक्टिविटी वहाँ पर बच्चों को करनी पड़ेगी, ठीक है ना। इसके अलावा जैसे फिजिक्स है, ठीक है, और उसमें भी दोस्तों एक्सपेरिमेंट होते हैं, ठीक है। मैथ्स में भी दोस्तों एक्टिविटीज़ दी जा सकती है, बच्चों को काफ़ी सारे क्वेश्चंस करने को, सॉल्व करने को दिए जा सकते हैं। इसके अलावा Hindi है या फिर इंग्लिश है तो वहाँ पर भी दोस्तों क्या है, रिपोर्ट राइटिंग दोस्तों उनको दी जा सकती है जिससे कि उनको समझ आए। जैसे कि आप किसी कोई बच्चा लैंग्वेज सीखना चाहता है तो वहाँ पर उसको रिपोर्ट राइटिंग दी जा सकती है। तो वो दोस्तों एक्टिविटी जरूर करानी चाहिए बच्चों को ताकि उनको विषय से एक अच्छी नॉलेज हो पाए। अब इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों जिनके संपर्क में आते हैं, वो है साथी अध्यापक, यानी कि साथी अध्यापकों के प्रति आपकी कैसी अभिवृत्ति है। देखिए ये भी दोस्तों सकारात्मक होनी चाहिए, क्योंकि देखिए साथी अध्यापकों के संग ही दोस्तों आपने स्कूल में काम करना होता है। अब हो सकता है कि आपके जो साथी अध्यापक है वो कभी आपकी आलोचना करें या फिर आपके संग दुर्व्यवहार करें, ठीक है। हो सकता है कि उनके प्रधानाचार्य के संग अच्छे संबंध हो और आपको इससे प्रॉब्लम हो, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको एक अच्छे शिक्षक होने के नाते इनके प्रति भी आपको सकारात्मक एटीट्यूड रखना पड़ता है। इसके अलावा जैसे बच्चे आते हैं तो मिडिल में, तो बच्चों के सामने भी आपको आपस में एक दूसरे का सम्मान करना चाहिए, ठीक है। तो ये सब दोस्तों काफ़ी सारी समस्याएं होती हैं आपको, जब आप कलीग्स होते हैं तो आपके बीच में भी दोस्तों समस्याएं आती है, लेकिन आपको दोस्तों क्या है उचित तरीके से समायोजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो उस कारण से जो साथी अध्यापक है उनके प्रति भी आपकी अभिवृत्ति सकारात्मक होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जैसे हम बात करते हैं प्रधानाचार्य एवं शिक्षा विभाग के अन्य अधिकारीगण, तो इनके प्रति भी दोस्तों आपकी जो अभिवृत्ति है अगर दोस्तों वो रचनात्मक है या फिर सकारात्मक है तो उससे भी दोस्तों आपका क्या होगा कि आपका जो शिक्षण कार्य है वो अच्छे से होगा। क्योंकि अगर आप इनके प्रति अगर आप नकारात्मक अभिवृत्ति रखेंगे तो कई बार क्या होता है कि इनके जो आदेश हैं उनका पालन करना मुश्किल हो जाता है, आदेश काफ़ी टफ आते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप इनके आदेशों का पालन लगे करेंगे तो कहीं ना कहीं दोस्तों क्या होगा कि जो इससे फ़ायदा किसको होगा, जो छात्र है उनको ही दोस्तों क्या होगा, फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर आप इनके, क्योंकि शैक्षिक सुधारों के लिए दोस्तों कभी कभार कड़े निर्णय लेने पड़ते हैं, ठीक है ना। हो सकता है कि आपका अवकाश को रद्द कर दिया जाए या फिर आपसे बोला जाए कि आप एक्स्ट्रा क्लासेस लीजिए, ठीक है ना। तो हो सकता है कि दोस्तों इससे आपको कष्ट होगा, लेकिन कहीं ना कहीं इससे छात्रों का ही भला होता है। तो ऐसे में दोस्तों जैसे प्रधानाचार्य शिक्षा विभाग है, इनके अधिकारी गणों के प्रति आपकी जो अभिवृत्ति है दोस्तों वो भी क्या होनी चाहिए, सकारात्मक होनी चाहिए, ठीक है ना।
इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे अभिभावक एवं समुदाय के अन्य लोग। अभिभावक का मतलब यह है कि दोस्तों जो गार्जियन होते हैं बच्चों के और समुदाय के अन्य लोग, जैसे कि आपके आसपास में रहने वाले लोग, स्कूल के आसपास के लोग, ठीक है ना। तो एक शिक्षक होने के नाते दोस्तों आपका इनके संग भी जो व्यवहार है दोस्तों वो आपका क्या होना चाहिए, सकारात्मक होना चाहिए, यानी कि पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, ठीक है ना। अदरवाइज फिर क्या होगा कि आपको फिर वरना कड़ी आलोचना का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। तो अगर आपको छात्रों का उचित विकास रखना है, एक उचित विकास करना है, तो आपको उन छात्रों के अभिभावकों के संग एक उचित सामंजस्य बैठाना पड़ेगा, यानी कि उनके प्रति एक सकारात्मक अभिवृत्ति रखनी पड़ेगी, ठीक है। एक दूसरे के बातों को सुनना पड़ेगा। जैसे कोई अभिभावक आपके पास आता है और अपने बच्चे की शिकायत करता है तो आप शांति से उसको सुनिए और उसका निराकरण करने का प्रयास करिए, ठीक है ना। अगर आप उसकी बात ही नहीं सुनेंगे तो फिर अभिभावक भी आपके लिए कुछ नहीं करेगा। जैसे मान लेते हैं अगर आप बच्चे के बारे में कुछ बताते हैं या कोई चीज़ अगर आप उससे कहते हैं कि भाई ये आपका बच्चा क्लास में ऐसी शैतानी करता है, इसको घर में देखना, तो अभिभावक भी आप पर ही पूरी की पूरी जिम्मेदारी थोप देगा, तो वो भी आपका साथ नहीं देगा। तो आपके बीच में भी क्या होना चाहिए, एक अच्छा कोऑर्डिनेशन होना चाहिए, जिससे कि अभिभावक आप पर विश्वास रखे और आप भी अभिभावक पर विश्वास रखें, और इसी से दोस्तों आपका छात्रित्व हो पाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों शिक्षकों को देश की राजनीतिक, आर्थिक और राजनीतिक सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक वातावरण, इससे भी दोस्तों रूबरू होना पड़ता है। तो देश का जैसे सामाजिक वातावरण कैसा है या फिर आर्थिक वातावरण कैसा है या फिर राजनीतिक वातावरण कैसा है, इससे कभी-कभार दोस्तों आपको कुंठित होना पड़ सकता है, क्योंकि कई बार ऐसे मौके आते हैं। लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि इसका छात्रों पर कोई भी बुरा असर ना पड़े, ठीक है ना। क्योंकि अध्यापक से दोस्तों यही अपेक्षा की जाती है कि वो हमेशा एक नैतिक व्यवहार रखे और छात्रों को दोस्तों सही दिशा में बढ़ाए, ठीक है ना। अब जैसे मान लेते हैं समाज में कोई भी गलत चीज़ें चल रही हैं, चाहे वो सामाजिक रूप से है, चाहे राजनीतिक रूप से है, चाहे आर्थिक रूप से है, तो दोस्तों आपने बच्चों को सही चीज़ें सिखानी है, उनको इस काबिल बनाना है कि वो लोग आगे जाके इन बुराइयों को दूर कर सकें। जैसे समाज में कोई भी व्याप्त बुराई है तो आप तो अकेले तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, आप जो छात्र हैं उनको अच्छी सद्गुण दे सकते हैं, सद्ज्ञान दे सकते हैं, जिससे कि आगे जाके वो इन सब चीज़ों को दूर करें, ठीक है ना। इसके बाद हम बात करेंगे अध्यापक का अपना सामाजिक एवं आर्थिक परिवेश। अध्यापक का भी दोस्तों अपना सामाजिक और आर्थिक परिवेश होता है, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखें तो एक अध्यापक के रूप में आप नॉलेज से परिपूर्ण हैं, ठीक है, और आप अपने आप में अच्छा आचरण भी रखते हैं और आप प्रतिष्ठित पद में भी है। तो इस तरह से देखा जाए तो जो अध्यापक है दोस्तों अपने आप में एक सबसे धनी व्यक्ति है पूरे, अगर हम ओवरऑल की बात करें तो अध्यापक को दोस्तों कभी भी अपनी हीन भावना का शिकार नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। क्योंकि कई बार क्या होता है कि अध्यापक अपने आप को हीन भावना का शिकार बना लेते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि वे समाज के सबसे प्रतिष्ठित पद पर आसीन है, ठीक है ना। तो अगर वो खुद हीन भावना का शिकार शिकार रहेंगे तो फिर वो जो बच्चे हैं उनको कैसे वो हीन भावना से दूर रखेंगे, ठीक है ना। तो कभी भी आपने जब बिहेवियर करना है तो आपने अपने पद की गरिमा के अनुरूप ही बिहेवियर करना है ठीक है, तो ये दोस्तों आपका सामाजिक और आर्थिक परिवेश जो होता है इसका आप पे प्रभाव पड़ता है और इसके प्रति आपका ये अभिवृत्ति होनी चाहिए। ठीक है, इसके अलावा सामाजिक परिवर्तन के प्रति कैसी अभिवृत्ति होनी चाहिए? देखिए, जब भी समाज में कोई परिवर्तन आता है तो इसका प्रभाव सबसे पहले छात्रों के माध्यम से स्कूल पर पड़ता है। तो आपका एटीट्यूड कैसा होना चाहिए कि आपने जो हेल्दी परिवर्तन है, जो कि अच्छे परिवर्तन है, उनको स्वीकार करना चाहिए और जबकि जो निंदक परिवर्तन है उनका प्रतिरोध करना चाहिए। ठीक है, अब अगर आप किसी भी परिवर्तन के प्रति नकारात्मक अभिवृत्ति रखेंगे तो ऐसे में छात्र और शिक्षकों के बीच में कभी भी समायोजन नहीं हो पाएगा, जिसको कि हम क्या बोलते हैं, कुसमायोजन। ठीक है ना। तो इसीलिए सबसे बढ़िया यह है कि समय के संग चला जाए, आप समय का रुख ना मोड़े, समय के साथ चलें। ठीक है, जैसे कि कई चीजें होती हैं जो कि समय के हिसाब से अपेक्षित होती हैं। अब जैसे स्कूल में आपको पता है कि भैया बच्चों को इंग्लिश सीखना अनिवार्य है, ठीक है, तो आप उनमें प्राचीन भाषाएँ उनको ना थोपें। आप स्कूल में पता है कि भैया इस समय पर कंप्यूटर सीखना अच्छा है, ठीक है, उनके करियर के लिए अच्छा है, तो आप उनको कंप्यूटर सिखाइए, आप उसका विरोध ना करें। ठीक, इसके अलावा और भी कई चीज़ें हैं कि भैया आज के ज़माने में बच्चों को साइंस अच्छा है सीखना, तो ऐसे ज़माने में उनको धर्म की शिक्षा दी जाए या फिर उनको धर्म दर्शन की शिक्षा दी जाए तो वो अच्छा नहीं है। तो सामाजिक परिवर्तनों को भी दोस्तों क्या करना है, स्वीकार करना है, पॉजिटिव, नेगेटिव नहीं। ठीक, इसके बाद दोस्तों अध्यापक का अपना व्यक्तित्व, अध्यापक का दोस्तों अपना व्यक्तित्व भी सबसे महत्वपूर्ण है बच्चों के लिए। दोस्तों अध्यापक एक रोल मॉडल की तरह होता है। ठीक है, तो अगर अध्यापक का ही दोस्तों व्यक्तित्व अच्छा नहीं है तो इससे बच्चों पे बुरा प्रभाव पड़ता है। ठीक है ना, तो कभी भी विपरीत परिस्थितियाँ आ सकती है, तो विपरीत परिस्थितियों में दोस्तों संयम नहीं खोना चाहिए। अनुकूल परिस्थितियों में भी आपको अच्छा बिहेवियर रखना होता है। ठीक है, तो ये चीज़ दोस्तों ध्यान में रखनी है कि अध्यापक का जो अपना व्यक्तित्व है वो भी दोस्तों इंपॉर्टेंट है। मानसिक स्वास्थ्य के संग संग शारीरिक स्वास्थ्य भी आपका अच्छा होना चाहिए, जिससे कि शिक्षक, जिससे कि छात्रों पे दोस्तों आपका अच्छा प्रभाव पड़े। इसके अलावा दोस्तों आती है अध्यापक की व्यावसायिक दक्षता। अध्यापक की व्यावसायिक दक्षता के प्रति भी दोस्तों आपका क्या होना चाहिए, पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए। देखिए व्यावसायिक दक्षता का मतलब यह है कि जब से दोस्तों आपने शिक्षक बनने की ओर को कदम उठाया, ठीक है, यानी कि जब से आपने दोस्तों बीएड का कोर्स ज्वाइन कर लिया, ठीक है, तब से आप दोस्तों क्या करने लग गए, अपनी व्यावसायिक दक्षता को बढ़ाते चले जा रहे हैं। फिर आपने दोस्तों TET भी कर लिया या फिर दोस्तों आपने अन्य कोर्स भी कर लिया जो कि शिक्षण से संबंधित है, तो आप अपनी व्यावसायिक दक्षता को बढ़ाए जा रहे हैं। ठीक, और ये होना भी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि आज आपने व्यावसायिक दक्षता के प्रति अगर आप सकारात्मक हैं तो आ, इसका मतलब यह है, इसका मतलब अगर आपके एटीट्यूड अगर अच्छा है तो इसका मतलब यह है कि आपकी जो टीचिंग स्किल्स है वो और अच्छी होती चली जाएगी, और अच्छी होती चली जाएगी। ठीक है, तो आप अध्यापक के तौर पर भी क्या होते चलेंगे, विकसित होते चले जाएँगे, यानी कि आपकी जो दक्षता है वो क्या होगी, बढ़ती चली जाएगी। ठीक है, तो हमेशा कोशिश ये करनी है कि व्यावसायिक दक्षता के प्रति आपका जो एटीट्यूड है दोस्तों वो आपका सकारात्मक हो, क्योंकि इससे जो लाभ होगा वो प्रत्यक्ष रूप से छात्रों को ही मिलेगा, ठीक है ना। अगर आपकी व्यवसायिक प्रक्रिया रुक गई है या व्यवसायिक विकास अगर आपका रुक गया है तो इसका मतलब यह है कि आप व्यवसायिक दक्षता के प्रति आपका नकारात्मक अभिवृत्ति है। तो दोस्तों ये थे आपके शिक्षण अभिवृत्ति के तत्व और शिक्षण अभिवृत्ति में दोस्तों यही है। आई होप कि दोस्तों आपका, आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के बीच में जरूर शेयर करिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.